साथी अरब को हैफेड 20,000 टन चावल निर्यात करेगा इसके जानकारी देते हुए हैफेड के चेयरमेन कैलाश भगत ने बताया कि हैफेड जल्द ही मल्टी ग्रेन आटा, बेसन और दाल को मार्केट में उतारेगा बर साथ से किसानों को क्या नफा नुकसान होगा, इस बारे में भी खास बातशीत की हमारे समवाधदाता अनिल कुमार ने हाफेड के चेयरमेन कैलाश भगत से हेफड 20,000 टंव रैस एक्सपोर्ट करेगा इस मेरे साथ है हेफड के चेर्मेन के लाच भकt इन से जानते हैं कि हेफड किस कंट्री को एक्सपोर्ट करने जा रहा है और कितना रैस का एक्सपोर्ट होगा च्छी हम पहले तो मैं सबसे पहले आपका धन्यवाद करता हूँ हमारे मन्य मुख्य मंत्री जी ने हमारे को एक ही आदेश दिया था कि आप किसानों की गरीब आदमी की आम आदमी की वेपारी की जो भी कोई दिक्त हो उसको दूर करने का काम करेंगे इस बार बास्मती पैड़ी के रेट जो है बजार के अंदर बिल्कुल डाउन हुए तो मैंने मन्य मुख्य मंत्री मनोलाल जी से एक ही बात कही कि हमारे को परचेज करने के लिए आप और्डर दो तो उन्होंने मेरे को एक ही बात कही कि जिम्मिदार का जिसमें फाइदा होता है उस काम को आप करो हमने पूरे अर्याना परदेश की बास्मती करने का काम किया और उसके साथ साथ उसी बास्मती का बीस जार्डन का एक्सपोर्ट साओधी अर्बिया को करने का काम किया हाँ हैफर्ड अब आगे आगे हर घ्रेलू प्रोड़क्ट को लागू करने के लिए हमने मल्टी ग्रेन आटा दालों में वेशन हमारे पास आल्री जो है वो सरसो का तेल आटा हमारा पहले भी चल रहा है और चावल जो आम आदमी के लिए बड़िया से बड़िया क्वाल्टी जो है वो हम मार्किट के अंदर उतार रहे हैं भगजी जो इस समय बरसात हो रही है इस बरसात से फसलों को क्या नफा नुक्सान होगा जो आज की तारिख में बरसात हो रही है इससे जिमिदार को बहुत फाइदा है और बिजाई जो है वो पूरन तया जो है पैड़ी की जो बिजाई है वो पूरे जोर शोर से पूरे हर्याना प्रदेश के अंदर हो रही है मेरे को हमारे कैथल के अंदर हमारे बजुर्गों ने सब पंजाबियों में एक गीता भाउन की नीव सन 1966 में रखी थी हर तीन साल के बाद हमारा इलेक्शन होता है मेरे ये तीन साल के बाद जो इलेक्शन होता है मेरे ये सातवीं बार थी जो मेरे को युनानी मसली परदान बनाया गया और पिछले 18 साल के अंदर हमने गीता भाउन की कंस्ट्रक्शन को लगातारी रखा है एक भवे बहुत बड़ा मंदिर बन रहा है जो आज भी चल रहा है एक हमने हाल को कम्पलीट किया है एक बैंक की बिल्डिंग को कम्पलीट किया जिससे हमारी किराए की इंकम बनती है हमारे सबी साथी और इसके अंदर हमारे पास हमारे मन्य मुख्य मंत्री जी का योगदान भी बहुत अच्छा रहा है ये थे मेरे साथ हैफ़ड के चेर्मेन के लास भगत इन्हों ने बताया कि 20,000 टन राइस साउदी अरब को हैफ़ड एक्सपोर्ट करेगा अनिल कुमार टोटल नियू चन्डिकार